ते दिनों बाद मैंने पिश्टे दिनों इतनी बार सोचा ना कि चरवाज व्लोग बनाती हूं आज व्लोग बनाती हूं और कुछ स्टार्ट भी किया लेकिन दिन कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता विकूस कुछ ना कुछ ना कुछ लगा ही रहता है इसका फीड फिर इ कुछ टिप्स भी दे पाओगे and हमारे लिए अभी यह थोड़ी शुरुआत है इस फेज की थोड़ी यह नुजर्णी जो है यह अभी शुरू हुई है so used to हो रहे हैं अभी भी obviously because इसके हिसाब से जो है पूरा रूटीन भी हमारा बन रहा है यह फीड लेके सोता है तो मैं वे इसके साथ दो तीन घंटा सो जाती हूं फिर यह उठता है तो मैं उठती हूं like that मैंने सोचा कि चलो कुछ तो start करूं और फिर so many things to share so many things to talk तो शुरुबात तो करते हैं it's it's all fun मतलब इस तरीके से अपने लिए time ना मिलना भी उसमें भी एक अपना ही मजा है and all the mothers in this phase या जो इस phase से गुज़र चुकी हैं वो मेरे साथ अकरी करेंगी कि this madness has its own charm yes so living this right now so है अभी ये थुड़े जगा हुआ है इसके बाद ये सो जाएगा तो मैं सुला लू उसके बाद मैं आपसे मिलती तो आज मैं ये सोया था आज काफी देर पीस्फुली तो मैं अराम से जो है अपना है बाश कर कर के आई हूं but it's it's all fun मतलब इस तरीके से अपने लिए time ना मिलना भी उसमें भी एक अपना ही मजा है तो दिपिका ककर ने अपनी routine शेयर की है अपने baby boy रोहान के साथ और उनका कहना है कि ये little tough हो जाता है मेरे लिए लेकिन ये भी मजा है ये भी fun है अपने लिए time निकालना और अपने बच्चे की take care करना किया आप तो आप भी लिखीएगा क्या वाकी आप रिलेट कर पा रहे हैं दिपिका ककर की इस routine से comment section में जरूर लिखें मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक कि लिए लाफिए